kotak_mahindra_bank में 811 अकाउंट है या सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है या चाहे सैलरी अकाउंट है, अगर उसमें लीन लगा है तो क्यों लगा है ये कैसे जानेंगे और कैसे उसको रिमूव करेंगे आज इस वीडियो में जानेंगे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे आपने दस हज़ार रुपया जी पे कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो जीरो शो करेगा, बट जब आप यहाँ पे जाओगे ना क्लोजिंग बैलेंस पे, तो यहाँ पे आपको ना वो पैसा शो करेगा, ठीक है, जो भी पैसा आपके अकाउंट में लीन लगा रहेगा वो पैसा आपको यहाँ पे शो करेगा। तो अभी जैसे ना देखो, मतलब लीन अकाउंट में क्यों लगता है पहले ये हम सब जान लेते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका ना kotak_bank से लोन चल रहा है, ठीक है, जैसे पर्सनल लोन, तो कोई ई एम आई बाउंस हुआ या फिर कोई लेट अपने जैसे अकाउंट में बैलेंस नहीं लग, रखा और बैलेंस नहीं रखा, पाँच तारीख उसका ई एम आई डेट था और जैसे पाँच तारीख को आपने बैलेंस नहीं रखा तो पाँच तारीख को जब क्या किया बैंक ने लीन लगा दिया आपके अकाउंट में। तो जैसे ही आपने पैसा मतलब, अ, प-, पैसा जमा किया अकाउंट में, वो क्या हुआ, आपका अकाउंट लीन था तो पैसा आप यूज नहीं कर पाएंगे। जब तक वो लीन नहीं हटेगा तब तक वो पैसा आप यूज नहीं कर पाओगे, तो पैसा उसमें कैसा हो जाएगा, अटक जाता है, ठीक है। ये हो चुक, ये हो सकता है। दूसरी चीज़ ये, सपोज आपका कंज्यूमर लोन है, कंज्यूमर लोन में भी यही सीन होता है कि पाँच तारीख को ई एम आई जाता है, अगर आपने पाँच तारीख को ई एम आई पे नहीं किया तो कैसा होता है, फिर आपके अकाउंट में लीन लग जाता है, फिर आप उसके लिए भी वही प्रोसेस होता है, ठीक है। या तो फिर क्या होता है, इससे कोई चार्जेस लग गया, ठीक है, जैसे आपने चेक डाला अकाउंट में, चेक बाउंस हो गया और आपके अकाउंट में पैसा नहीं है, तो क्या करेंगे, अकाउंट को लीन लगा देंगे, ठीक है।
लग गया
प्लस कैसा हो सकता है, डेबिट कार्ड का चार्जेस लग सकता है। डेबिट कार्ड का जैसे कि डेबिट कार्ड आपका पेमेंट साल मतलब फर्स्ट टाइम फर्स्ट ईयर तो फ्री होता है, सेकंड ईयर आपको जैसे लेट मतलब पेमेंट जो, जो एनुअल फीस पे करना होता है, जिसको बोलते हैं मेंटेनेंस चार्जेस, उसको आपको पे करना पड़ता है। अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं है तो भी काट लेते हैं वो लोग, ठीक है। तो इसमें ना सबसे अच्छा क्या होता है, अगर आपके अकाउंट में लीन लग, ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी एक कस्टमर केयर का, कस्टमर केयर से कैसे बात करते हैं या कस्टमर केयर का नंबर, टोल फ्री नंबर है मेरे पास, मैंने ऑलरेडी उस पर वीडियो बनाया हुआ है, तो आप वहाँ से कस्टमर केयर का नंबर ले लीजिएगा, ठीक है।
क्या हुआ है
चाहे आपका सैलरी अकाउंट हो, चाहे आपका, अ, 811 अकाउंट हो, ठीक है, और चाहे आपका सेविंग अकाउंट हो, चाहे आपका करंट अकाउंट हो, ठीक है, सबका हेल्पलाइन नंबर एक ही होता है, ठीक है। और उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है कस्टमर केयर से कैसे बात करें। और नंबर पे नंबर लेने के बाद में आपको क्या करना है, कस्टमर केयर को कॉल करना है, उनको बोलना है मेरा अकाउंट, अपना डिटेल्स उनको वेरीफाई कर, डिटेल्स वेरीफाई कराने के बाद उनको बोलना है मेरे अकाउंट में लीन लगा है, और मैं तो उन लोग आपका चेक करके फिर उन लोग बता देंगे क्यों लगा है लीन, लीन क्यों लगा है, वो वेरीफाई आपको बताएंगे।
जाना है।
बताने के बाद या तो कुछ पैसे एक रिक्वेस्ट डालते, ठीक है, रिक्वेस्ट डालेंगे, रिक्वेस्ट आपको सात से आठ दिन में ना, सात से आठ दिन में ठीक है, सात से आठ दिन में या सात से, ये दो से तीन दिन में या सात से आठ दिन में वो क्लियर हो जाता है, ठीक है। जैसे जैसे ही आपके सपोज आपका लोन था और आप मतलब आपका जैसे कि ई एम आई एक बाउंस हुआ और आपका उसका ओवर ड्यू था, ठीक है, उसके लिए आपको लीन लगा था और आपने पाँच सौ नब्बे रुपया था, जैसे आपको पाँच सौ नब्बे रिक्वेस्ट उन लोग डाल देते और पाँच सौ नब्बे रुपया जैसे, ठीक है, जैसे ही कट जाते हैं आपके अकाउंट में ना यहाँ पे पूरा बैलेंस शो करते हैं, यहाँ पे पूरा बैलेंस शो करने लगेगा, ठीक है।
कट जाता है।
सपोज that आपने दस हज़ार रुपया डाला है, ठीक है, दस हज़ार रुपया यहाँ पे शो करना चाहिए बट यहाँ पे शो कर रहा है और आपको पाँच हज़ार रुपया लीन लगा था, ठीक है, तो पाँच हज़ार जब कट जाएगा ना तो पाँच हज़ार आपको यहाँ पे शो करने लगेगा, ठीक है। तो ऐसे ही मतलब लीन को रिमूव करते हैं। और बाकी इसका कोई ऑनलाइन तरीका नहीं है, ऑनलाइन तरीका नहीं है इसका कि आप ऑनलाइन रिक्वेस्ट डाल दें तो रिमूव हो जाए, क्योंकि कैसा होता है इसमें कस्टमर कस्टमर या तो फिर आप ब्रांच जा सकते हैं। अगर आपको जानना ही है फेस टू फेस जाइए ब्रांच में, ब्रांच में जाके उन लोग पता कीजिए क्यों लगा था, उन लोग बता देंगे। फिर आप उन लोग एक रिक्वेस्ट फॉर्म भरवाएंगे, रिक्वेस्ट फॉर्म भरने के बाद में आपका लीन दो से तीन दिन में रिमूव हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही लीन अगर अकाउंट में लगा है तो रिमूव ऐसे ही करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर, और ऐसे रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अपने को दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करना है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.